अक्टूबर माह में पशुपालक किन बातों का रखें ध्यान जिससे उनका पशुधन स्वस्थ रहे और वह अधिक उत्पादन ले सकें। अक्टूबर माह में सर्दी का आरंभ हो जाता है, अतः किसान भाई सर्दी से अपने पशुओं का बचाव करें। पशुओं को जूं चीचड़ अठई किल्ली से बचाव के लिए बाह्य परजीवी दवा जैसे एक्सटिक दवा को पशुओं को लगाएँ और फर्श पर नियमित रूप से छिड़काव करें। दवा का प्रयोग करने से पहले उसके दिशा निर्देश ज़रूर पढ़ें और सावधानी बरतें। यदि आपने तीन महीने के पहले अपने पशुओं को गाभिन करवाया हो तो उनका गर्भ परीक्षण ज़रूर करवा लें। इससे यह सुनिश्चित हो जाता है कि वह गाभिन हैं। मौसम में अधिकतर भैंसें ताव यानी गर्मी में आती हैं, अतः भैंस के ताव में आने पर मुर्रा नस्ल के अच्छे सांड से या फिर एआई टेक्नीशियन द्वारा अच्छे सीमेन से एआई कराकर समय से गाभिन करवाएँ। भैंस को समय से ताव में लाने के लिए मिनरल मिक्सचर ज़रूर खिलाएँ और यदि पशु बच्चा देने के दो तीन महीने तक भी ताव में ना आए तो पशु चिकित्सक को ज़रूर दिखाएँ। चारे का अधिक उत्पादन लेने के लिए किसान भाई बरसीम की प्रमुख किस्में जैसे बी एल दस, बी एल बाईस तथा बी एल बयालीस को राइजोबियम कल्चर से उपचारित करने के बाद बिजाई करें। सीम के साथ राई तथा सरसों की मिश्रित बिजाई करने से हरे चारे की पौष्टिकता तथा उपज दोनों में वृद्धि होती है। फसल से अधिक हरा चारा लेने के लिए जई की उन्नत किस्में जैसे O S six, O S nine या कैंट की बिजाई इस माह के मध्य में ज़रूर कर लें। हम आपको हर महीने पशुपालन कैलेंडर से अवगत कराते रहेंगे। दोस्तों, खेती किसानी और पशुपालन की और अधिक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।